Hello everyone, welcome to Qushyka Education. मैं हूं आपके एजुकेटर पूर्णिमा। इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो हमने लास्ट दो लेक्चर्स में कवर किया है, ठीक है, उसको हम कनेक्ट करेंगे। मैंने आपको बताया था कि Monetary policy, fiscal policy जो है आपकी इन्फ्लेशन से और टैक्स से रिलेटेड है, ठीक है ना। तो Monetary policy का मेन ऑब्जेक्टिव होता है इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना, और Monetary policy कौन बनाता है? आपका आरबीआई बनाती है, ठीक है। सो क्यों करना है यार उनको मनी को कंट्रोल, ये बताओ। प्राइसेस बढ़ रहे हैं, बढ़ने दो, क्या प्रॉब्लम है? वो प्राइसेस को ही कंट्रोल करना चाहते हैं। मनी सप्लाई, यानी कि मैंने आपको बताया था, ये बताया था कि अगर आपके पास सौ करोड़ रुपए होंगे, ठीक है, फिर मैंने बताया था कि आप बंगला गाड़ी वगैरह लेना चाहेंगे इस सौ करोड़ से, अगर आपके पेरेंट्स आपको सिर्फ इसमें से फिफ्टी थाउजेंड ही छोड़ दे, बाकी सारे के सारे आपसे ले लें, तो आपके पास मनी कम रह जाएगी, तो कम खर्च करोगे और वो कम मार्केट में जाएगी और कम मनी होगी, ठीक है। मैंने आपको यही एग्जाम्पल दिया था एग्जैक्टली। तो क्यों रोकनी है, मीन्स क्यों नहीं चाहता आरबीआई कि मनी सप्लाई को रोकना है? उनका काम मनी सप्लाई को रोकना नहीं है, मनी सप्लाई को मैनेज करना है, ताकि इंटरेस्ट रेट ज़्यादा ना हो, और इंटरेस्ट ज़्यादा नहीं होंगे तो इन्फ्लेशन भी आपका कंट्रोल रहे। ओके, तो मैं आपको इसका लॉजिक समझाती हूँ, क्योंकि जो Monetary policy के टूल यूज़ होंगे ना, जैसे मैं आपको बोलूँगी कि Bank rate, अब Bank rate जो हो, क्या होता है, आरबीआई जो हो, है वो बैंकों को लोन देता है, ठीक है, बैंकों को लोन देता है, तो उस पे जो इंटरेस्ट लगता है वो आपका Bank rate कहलाता है, बैंक दर कहलाती है आपकी, ठीक है। जो हम लोगों से बैंक लेते हैं वही पीपल, ओके, हम लोगों से जो बैंक लेते हैं उसको तो हम नॉर्मली इंटरेस्ट रेट या फिर सेविंग रेट, जो भी इंटरेस्ट रेट होता है या फिर लोन का इंटरेस्ट रेट होता है वो होता है। लेकिन अगर Bank rate की बात की जाती है तो इट, इट मीन्स कि बैंक ने, पर्टिकुलर एक बैंक ने आरबीआई से पैसे लिए हैं, ठीक है, तो उसका यूज़ करता है आरबीआई कि मनी कितनी जाएगी। लेकिन क्वेश्चन उठता है कि क्यों, क्यों रोकना है, ठीक है, समझाती हूँ मैं आपको, उससे आपको समझ में आ जाएगा। देखो फॉर एग्जाम्पल आपके प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए, ध्यान से सुनना, ठीक है। इकोनॉमी पूरी यहीं पर आपकी डॉलर बढ़ता है, पैसे कितने डॉलर में कितने पैसे मिलेंगे, डॉलर क्यों बढ़ रहा है, हमारा पैसा क्यों गिर रहा है, यहीं से आपका कवर हो जाएगा। प्राइसेस बढ़े, ठीक है, पहले आप पचास रुपये में चार चीज़ें खरीदते थे, अब पचास रुपये में दो ही चीज़ें खरीद पाते हो, ओके। तो अब वो दो चीज़ें और आपकी ज़रूरी हैं, वो भी आपको ख़रीदनी है, तो उसके लिए आपको क्या देना पड़ेगा, और पैसे देने पड़ेंगे। अब वो और पैसे पहले आपके सेविंग में जाते थे, सेविंग आप कहाँ पर करते हो, या तो बैंक में करते हो, मोस्टली आजकल तो बैंक में ही करते हैं, ठीक है। तो बैंक में जो पैसा जा रहा था अब आपका वो खर्च हो रहा है, ठीक है, तो बैंक के पास पैसा नहीं जा रहा। जो मैंने आपको मनी का सर्कुलेशन पिछले लेक्चर में समझाया है उसी का मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। हाउस से अब जो पैसा जा रहा है बेचारे का सारा का सारा मार्केट में अपने कंजप्शन पे ही चला जाता है, बैंक में सेविंग नहीं हो रही, तो बिजनेसमैन को कहाँ से लोन मिलेगा? और बिजनेसमैन को अगर लोन नहीं मिल रहा तो वो अपनी कंपनी में कैसे लगाएगा? और कंपनी में अगर पैसे नहीं है लगाने के लिए तो प्रोडक्शन कहाँ से होगा? और अगर प्रोडक्शन नहीं हो रहा है तो हमारा देश आगे कैसे बढ़ेगा? समझ में आया? तो इकोनॉमिक ग्रोथ तो करनी है ना, जो बोलते हैं ना कि जीडीपी बढ़ रही है, जीडीपी बढ़ रही है, वो बहुत सारी एक्टिविटीज़ का एग्रीगेट होती है। लेकिन जब हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी ही नहीं बढ़ेगी, बिजनेसमैन को लोन ही नहीं मिलेगा, लोगों को आ, कोई भी काम धंधा खोलने के लिए उनको बैंक से पैसे नहीं मिल रहे हैं क्योंकि प्राइसेस इतने हाई हैं, ठीक है, कि सारा का सारा कंजम्पशन में जा रहा है, बैंक के पास पैसा नहीं है, तो उससे क्या होगा? जितना थोड़ा पैसा है ना, थोड़ा पैसा है बैंक के पास, तो बैंक क्या करेगा? बैंक, मैंने बताया था, जो चीज़ थोड़ी होती है तो उसको इंटरेस्ट इंटरेस्ट हाई कर देगा। जो लोग तो आपको इंटरेस्ट रेट ज़्यादा रेट पे मिलेंगे तो जो बिजनेसमैन है वो लेना ही नहीं पसंद करेंगे कि यार इतना इंटरेस्ट रेट तो कौन देगा। समझ में आया? तो इसलिए आपका आरबीआई चाहता है कि जो रेट है नॉर्मल रहें, ठीक है, ना ज़्यादा हाई ना ज़्यादा कम, और इसीलिए इन्फ्लेशन को, ये महँगाई को रोका जाता है। तो अब रोकता कैसे है, अब आते हैं हम मेन पॉइंट पे। अगर आपसे पूछे कि Monetary policy का काम क्या है, मनी कंट्रोल करना, राइट। अब हमारे पास मनी को कंट्रोल करने के, हमारे पास नहीं, आरबीआई के पास कई सारे टूल्स या फिर कह लो उपकरण हैं। वो उपकरण दो तरीके के होते हैं। एक होते हैं परिणाम, पहले प्रकार के जो टूल होते हैं उनको बोलते हैं मात्रात्मक या फिर परिमाणात्मक विधि, ठीक है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं क्वांटिटेटिव मेथड, ओके। तो बैंक रेट, अभी अभी मैंने समझाया था बैंक रेट क्या होता है। बैंक रेट आपका क्या होता है, जब आरबीआई से कोई बैंक, आरबीआई से कोई बैंक लोन लेता है, ठीक है, तो आरबीआई उस पे जो इंटरेस्ट लगाता है, जो अपने पैसे देता है आरबीआई बैंक को, तो उस पे जो इंटरेस्ट लगाता है उसको बैंक रेट बोलते हैं, ठीक है। इनका यूज़ किस तरीके से होगा वो मैं आपको आगे समझाऊंगी। अभी एक बार देख लेते हैं, इनका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, ठीक है ना। फिर आता है आपका नकद आरक्षित अनुपात। आपका क्वेश्चन एज इट इज़ आपके क्वेश्चन में कीवर्ड दिए होंगे CRR, ठीक है, या फिर नकद आरक्षित अनुपात। वैसे हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में ये सेम ही देते हैं ये लोग, ठीक है। तो Cash reserve ratio जिसको CRR बोलते हैं, इसका क्या मतलब है? आपका monetary policy, inflation, fiscal policy, ठीक है, इन तीनों में से एक एक क्वेश्चन आएगा, आपके तीन क्वेश्चन यहाँ से पक्के आएंगे। मैंने पहले भी कही थी ये बात और आए भी हुए हैं T G T S S T के पेपर में ये, तो बिल्कुल पक्का है क्योंकि ये मेन टॉपिक है इकोनॉमी के।
तो Cash reserve ratio क्या होता है? बैंक आरबीआई क्या करता है? सभी बैंकों को बोलता है। आरबीआई सभी बैंकों को बोलता है कि भाई जितना भी तुम्हारे पास पैसा है उसका चार परसेंट मेरे पास रहेगा। तो जो पैसा बैंक आरबीआई के पास एज ए सिक्योरिटी जमा करा देते हैं, ठीक है, चार परसेंट हमेशा आरबीआई के पास रहता है बैंक के पैसे का, ओके। तो इस पैसे को हम बोलते हैं Cash reserve ratio. एक फैक्टर तो ये ले लो कि आरबीआई क्यों करता है ऐसा, आरबीआई क्यों करता है ऐसा? मेनली क्या होता है, मान लो आपका कोई बैंक बैंक करप्ट हो गया, दिवालिया निकल गया उसका, अपने आप को घोषित कर देगा वो तो, लेकिन जो कंज्यूमर्स हैं, ठीक है, कंज्यूमर्स हैं, कस्टमर हैं, उनको उनके पैसे भी तो लौटाने होंगे। तो अगर ऐसा कुछ हो जाता है तो फोर परसेंट जो है आरबीआई के पास, वो उनको एज अ थोड़ा थोड़ा करके दिया जा सकता है, ठीक है ना। तो इसलिए जो आरबीआई है वो क्या करता है आपका CRR कितना परसेंट है अभी हमारा, फोर परसेंट, ठीक है, हर एक बैंक का जो होता है वो फोर परसेंट अपने पास रख लेता है, ओके, ठीक है। उसके बाद आता है आपका SLR, ठीक है, वैधानिक तरलता अनुपात, वैधानिक तरलता अनुपात, मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, वैधानिक तरलता अनुपात means statutory liquidity ratio, SLR बोलते हैं इसको, ठीक है। हो सकता है हिंदी मीडियम वालों के बच्चों में भी, क्योंकि मैंने देखा है टर्म्स में कई बार वो डायरेक्ट SLR ही रख देते हैं, चाहे वो इंग्लिश का पेपर हो या फिर वो हिंदी मीडियम का पेपर हो। इसको ये फेमस बीसी नाम से है। जो SLR होता है, बैंक क्या कहता है कि भाई बैंक आरबीआई को, सॉरी आरबीआई बैंकों को कहता है कि हमेशा तुम्हारे पास, तुम्हारे ट्वेंटी टू परसेंट तुम्हारे पास अपने पास रहना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल बैंकों के पास सौ रुपये हैं, ठीक है, एक बैंक है पर्टिकुलर, एक बैंक है, उस बैंक के पास सौ रुपये हैं, ठीक है। तो क्या करेगा आरबीआई, चार परसेंट तो अपने पास रख लेता है, तो चार रुपये तो आरबीआई को जमा कराने होते हैं, जो हमारा क्या हो गया, cash reserve ratio CRR। फिर कहेगा कि भाई तुम अपने पास बाईस परसेंट अपने पास संभाल के रखो, ठीक है, यानी कि बाईस रुपये अपने पास रखो, वो किसी को नहीं देने, ठीक है, किसी कस्टमर को एज अ लोन नहीं देना, यानी कि चार जमा बाईस, छब्बीस परसेंट आप जो है, ठीक है ना, हंड्रेड रुपीज़ में मान के चल रही थी, ट्वेंटी टू परसेंट, तो इसका हंड्रेड का फोर एंड then जो ट्वेंटी टू परसेंट है तो ट्वेंटी ट्वेंटी टू रुपीज़ आ जाएगा। तो छब्बीस परसेंट आप किसी को लोन दे ही नहीं सकते, तो बाकी जो पैसा बच जाता है वो बचता है बैंक के यूज़ के लिए, जो कस्टमर, जो भी बिजनेसमैन आता है या फिर होम लोन होता है या बाकी जो भी कामों के लिए लोन होता है वो देने के लिए। समझ में आ गया?
दोबारा बताती हूँ कि जो बैंक, कोई एक बैंक अगर आरबीआई के पैसे, मतलब अगर क्या है तो पक्का पक्का जमा कराना ही होता है, ठीक है। आरबीआई के पास जो फोर परसेंट जमा कराता है उसको बोलते हैं Cash Reserve Ratio, ठीक है। और जो बैंक को अपने पास रखना होता है, ठीक है, अभी एक्चुअली हमारा 19.5 है जो SLR है, जो बैंक अपने पास रखना होता है उसको, ठीक है। वो अपने पास क्यों कहता है आरबीआई के, आरबीआई क्यों कहता है कि तुम अपने पास रखो उतना पैसा, क्यों नहीं दे सकते वो? मान लो ऐसा हो जाए कि लोगों में खबर फैल जाए कि भाई आपका जो पंजाब नेशनल बैंक है ना वो तो दिवालिया हो रहा है, जिसको अपने पैसे निकालने निकाल लो, बैंक में चोरी हो गई, बाद में मिलने वाले नहीं है, ठीक है। ऐसी खबर फैल जाती है, सब लोग पहुँच जाते हैं एकदम से कि भाई हमें तो हमारा पैसा वापस दो। तो जो ये ट्वेंटी टू परसेंट रखा हुआ है ना, जो लोग अगर कस्टमर जो पहुँचेंगे वहाँ पे, तो वहाँ से वो पैसा देगा। मीन्स चाहता है कि जो मेन, जो ऑर्डर मेंटेन रहे बैंक में, अगर बहुत सारे लोग पहुँच गए एक साथ तो बैंक में पैसा भी तो होना चाहिए। अगर वो सारे के सारे पैसे लोन में दे देता है जो उसके पास जमा है, तो एकदम से जो अर्जेंसी आएगी उसको कैसे संभालेगा वो, ठीक है। तो वो ट्वेंटी टू परसेंट बैंकों को अपने पास रखने होते हैं, फोर परसेंट जमा कराने होते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास। ये जो फोर परसेंट होते हैं उसको हम बोलते हैं CRR, ठीक है। और बाईस परसेंट जो होते हैं, सॉरी अब चलो ठीक है, बाईस परसेंट जो होते हैं वो हमारे होते हैं SLR, ठीक है। तो जो SLR है और आपका जो CRR है वो हर दो तीन महीने में बदल बदल जाता है, ठीक है। हो सकता है चार महीने में बदले, क्योंकि जो Monetary Policy होती है, ठीक है, वो हर बार रिव्यू करती है और रेट चेंज कर देती है। अभी अगर आपसे करंटली पूछ लिया जाए, वैसे तो जब आपका एग्ज़ाम होगा उससे एक दिन पहले ज़रूर करके जाना, नेट पे सर्च कर लेना कि CRR की वैल्यू क्या है। वैसे तो मैं टीजीटी साइंस वालों, सोशल साइंस वालों की तो वीडियो डाल ही दूंगी पहले दिन इन रेट्स की। CRR की करंट वैल्यू क्या है, SLR की करंट वैल्यू क्या है। अभी जो एक अगस्त को Monetary Policy का रिव्यू हुआ था उसमें CRR की वैल्यू है four percent, SLR की वैल्यू है nineteen point five percent. Okay, तो दो चीज़, तीन चीज़ें हो गई हमारी। Bank rate हो गया, ठीक है, जो लॉन्ग टर्म के लिए लोन लिया जाता है, SLR हो गया, CRR हो गया आपका, ठीक है, तीन चीज़ें हो गई। अब अब इन तीन चीज़ों से मैं आपका मनी का कंट्रोल सिखाती हूँ आपको, ठीक है। मनी का कैसे कंट्रोल होगा, देखो, अब बैंकों के पास बहुत ज़्यादा पैसा है, ठीक है, तो वो काफ़ी पैसा है तो वो बाहर लोन देंगे। लोगों के पास लोन है, ज़्यादा पैसा है, तो वो क्या करेंगे, ज़्यादा खर्च करेंगे। अगर ज़्यादा स्पेंड होगा तो प्राइसेस हाइक हो जाएंगे, ठीक है ना। और प्राइसेस ज़्यादा हाइक हो गई तो वही आपका इन्फ्लेशन आ जाएगा, ठीक है ना। अब इन्फ्लेशन को रोकना है आरबीआई का काम इन्फ्लेशन को रोकना है। क्या करेगा आरबीआई? बैंकों के पास पैसा कम कर देगा, ठीक है। वो क्या करेगा भाई, CRR आप लोगों को ना अब आठ नहीं, चार परसेंट से काम नहीं चलने वाला, अब मैं आपका एट परसेंट कर देता हूँ, ठीक है। क्या करेगा, CRR को एट परसेंट कर देगा, राइट। या फिर मान लो SLR को कह दे कि भाई मैं कभी ये SLR जो था फोर्टी परसेंट भी हुआ करता था, ठीक है ना, फोर्टी परसेंट पैसा मुझे जमा करा दो। अब बेचारे बैंकों के पास देने के लिए ही कम रहेगा तो मार्केट में जाएगा कैसे? पैसा कम कर देगा मार्केट में तो आपका क्या होगा, इन्फ्लेशन ऑलरेडी आपका कम हो जाएगा, ठीक है ना, कम खर्च होगा, कम कंजप्शन होगा। समझ में आ रहा है कि किस तरीके से वो मनी को कंट्रोल करता है। देन आपका आएगा Repo rate, ठीक है। ये दो चीज़ आपको बिल्कुल रट लेनी है। बैंक का कोई भी एग्ज़ाम होता है ना तो इन दोनों में से पक्का क्वेश्चन आता है, हमेशा क्वेश्चन आता है Repo rate में से और रिवर्स Repo rate में से, ठीक है। इनमें भी क्या होता है, Repo rate में क्या होता है, कुछ सिक्योरिटीज़ होती हैं, ठीक है, कुछ सिक्योरिटीज़ होती हैं। जो सिक्योरिटीज़ होती हैं ना आपकी, वो बैंक आरबीआई को, बैंक, ये दोनों टूल जब यूज़ होते हैं, जब छोटी अवधि के लिए, कम अवधि के लिए, ठीक है, स्मॉल टर्म जिसको कहें, शॉर्ट टर्म के लिए अगर पैसा लेना होता है बैंकों को आरबीआई से, ठीक है, तो क्या करेगा आरबीआई से जब बैंक पैसा लेंगे, ठीक है, और अपनी सिक्योरिटी जो है वो डिपॉजिट करा देंगे कि भाई ठीक है, हम थोड़ा टाइम बाद आपसे जो है सिक्योरिटी वापस ले लेंगे और आपको ये पैसे दे देंगे, उस पे जो इंटरेस्ट लगेगा उसको बोलते हैं Repo rate, ठीक है, समझ में आ रहा है, Repo rate. अब आप कहोगे कि Bank rate भी कुछ ऐसा ही था। Bank rate में मैंने एक चीज़ आपके लिए यूज़ की थी जिसको मैंने बोला था कि वो लंबी अवधि के लिए है, वो आपको दस पंद्रह दिन के लिए नहीं मिलने वाला है, ये आपको दस पंद्रह दिन के लिए मिल जाएगा, ठीक है। Repo rate यानी कि जब आरबीआई से बैंक पैसे लेंगे सिक्योरिटी डिपॉजिट करा के और कहेंगे कि हम इस डेट को आपसे वापस सिक्योरिटी ले लेंगे और विद इंटरेस्ट आपको पैसा दे देंगे, तो उसको बोलेंगे हम Repo rate, ठीक है। इसी प्रक्रिया, इससे उल्टी प्रक्रिया होती है आपकी रिजर्व, रिवर्स, यहाँ पे ये स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, ये है रिवर्स Repo rate, ठीक है, रिवर्स Repo rate जो है, ठीक है, रिवर्स, रिवर्स Repo rate. इसमें क्या होगा, जब इन्फ्लेशन होगा तो आरबीआई क्या करेगा, ठीक है, आरबीआई बैंकों को सिक्योरिटी दे देगा, ठीक है। सिक्योरिटी का मतलब कि बैंक के कुछ इंपॉर्टेंट पेपर वगैरह होते हैं, ठीक है ना, अपने जो कागजात होते हैं उनको जमा करा देना एक तरह से, वो सिक्योरिटी दे देगा और बैंकों से पैसे वापस ले लेगा। देखो आरबीआई तो सबका बैंक है, बैंकर्स का, बैंकर्स का बैंक है वो तो, ठीक है ना। तो जब उल्टा हो रहा है, जब आरबीआई क्या कर रहा है, बैंकों से पैसे ले रहा है, तो इस चीज़ को क्या बोलेंगे, ठीक है, रिवर्स रेपो रेट, ठीक है ना। ये दोनों आपको रट लेने हैं। चार चीज़ मैं आपको बता रही हूँ, Monetary policy नहीं भी समझ में आ रही है ना, जब भी रट जाओ आपको। वैसे तो I am trying कि आप लोगों को समझ में आए CRR क्या होता है, SLR क्या होता है, रिवर्स रेपो और आपकी रेपो रेट। अब देखो ये दोनों कब काम आते हैं, शॉर्ट टर्म के लिए जब इन्फ्लेशन एकदम बढ़ जाए ना, तो आरबीआई क्या करता है, ये कह देगा आरबीआई इनसे रिवर्स रेपो से कि भाई देखो तुम लोग ना मेरे को पैसे दे दो और अपनी सिक्योरिटी ले लो, ठीक है। तो क्या होगा, बैंक को आरबीआई को पैसे देने पड़ेंगे वापस, ठीक है ना, रिवर्स रेपो रेट की मैं बात कर रही हूँ। तो पैसा मार्केट से क्या कर रहा है, स्क्वीज हो रहा है, सिकोड़ा जा रहा है मार्केट से, ठीक है, मार्केट से एब्जॉर्ब किया जा रहा है। और रिवर्स रेपो में जब बैंक आरबीआई से लेते हैं तो दोबारा वापस मार्केट में आ रहा है। अब आपको कल क्वेश्चन बताना है इसके, आप लोग मांग रहे हो ना क्वेश्चन। अब हम एक्चुअल टॉपिक पे पहुंचे हैं जहाँ पर आप लोग क्वेश्चन आंसर मुझे बताओगे कि फिर पता लगेगा आप लोगों को कितना समझ में आया है, ठीक है ना। तो हमने क्या क्या किया है अभी, आपका किया है bank rate, CRR and reserve ratio, repo rate and SLR, okay. ये अब Open market operation क्या होता है, ठीक है, खुले बाजार की क्रियाएं। इसमें क्या होता है, आरबीआई पब्लिक को सिक्योरिटी दे देता है, ठीक है, पब्लिक को, पब्लिक के साथ जब डीलिंग होती है सिक्योरिटी दे देता है, सिक्योरिटी दे देगा, ठीक है, कुछ पेपर्स दे देगा कुछ, ठीक है ना, और वहाँ से पैसा ले लेगा या फिर पैसा दे देगा और सिक्योरिटी वापस ले लेगा, ठीक है ना। जब पब्लिक और आरबीआई के बीच में सिक्योरिटीज़ के एक्सचेंज के साथ जो कुछ इंटरेस्ट भी लगेगा उन पे, तो उसको बोलते हैं Open market operation. तो I think आप लोगों को ये समझ में आना चाहिए जो मैंने चार चीज़ें आपको समझाई हैं। ओके, एक बार दोबारा मैं आपको बताती हूँ जो मैंने नोट्स बनाए थे आप लोगों के लिए, ठीक है ना। फटाफट करते हैं इसको ताकि आप लोगों को समझ में आए, राइटिंग एडजस्ट कर लेना आप लोग, ठीक है। बैंक रेट क्या होता है, बैंक दर होती है जब आरबीआई से बैंक लोन लेते हैं लॉन्ग टर्म, लंबी अवधि के लिए, जल्दी से रिपीट कर रही हूँ, ठीक है। दूसरा, फिर अपने, फिर मैंने आपको क्या बताया, रिजर्व रेशो दो होते हैं, एक होता है आपका रेपो रेट, ठीक है, और दूसरा होता है आपका रिवर्स रेपो rate. Repo rate में क्या होता है, आरबीआई से बैंक लोन लेता है शॉर्ट टर्म के लिए, ठीक है, सिक्योरिटीज़ को एक्सचेंज करने के लिए। यहाँ पर रिवर्स रेपो रेट में क्या होता है, जब बैंक से आरबीआई वापस पैसे ले लेता है सिक्योरिटी दे के, ठीक है, तो ये आपका रिवर्स रेपो रेट हो गया। फिर मैंने आपको बताया CRR, ठीक है, कैश रिजर्व रेशियो, नकद आरक्षी अनुपात जो मैंने आपको बताया, उसमें क्या होता है, बैंक को आरबीआई के पास पैसे जमा कराने होते हैं कुछ परसेंट में, जो अभी फ़िलहाल फोर परसेंट है। समझ में आ गया। देन मैंने आपको बताया SLR, statutory liquidity ratio, या फिर संवाधिक चलल चल निधि अनुपात, संवाधिक चल निधि अनुपात, ठीक है। इसमें आरबीआई बैंकों को इंस्ट्रक्शन देता है कि भाई तुम्हें अपने पास कुछ पैसे हमेशा रखने हैं, तो ये 19.5 जो परसेंट है ये अभी का रेट है। आपको ये चार चीज़ें समझ में आ गई हैं तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएँ, क्योंकि जो बाकी Monetary policy का थोड़ा सा पार्ट बचा है, ठीक है ना, जो जिसको हम बोलते हैं आपका क्वालिटेटिव, ठीक है, जो मेजर्स होते हैं जिनके थ्रू इन्फ्लेशन कंट्रोल किया जा सकता है, ये अगर चारों टूल अगर आपको आ गए हैं तो मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताएँ, तो हम कल आपको इसके क्वेश्चन देंगे, आपको पता लगेगा मुझे कि आपको कितना समझ में आया है, क्योंकि जो आपके एग्ज़ाम में पूछे हुए होंगे वही क्वेश्चन मैं दूंगी, कुछ क्वेश्चन एक आधा मैं खुद बना दूंगी आपके लिए, ताकि मुझे पता लगे कि समझ में आ रहा है। अगर इससे ज़्यादा मैं कराऊंगी तो शायद आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए मैं नहीं करा रही हूँ। चार चीज़ बताई है मैंने आपको, bank rate, repo rate, reverse repo rate, cash reserve ratio, SLR, ठीक है, ये चारों चीज़ आपको कल पता होनी चाहिए। तो अगर video अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe. Thank you.